सक्षम न्यूज इंद्या में आपका स्वागत है मैं पुष शाली सिंग और आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज इंद्या की विसेज रिपोर्ट मुंबई के गोरे गाउ में सुल्तानूल हिंद वा मुग्दुम सिमन का काईकरम आयोजित किया गया जहां पर भारी संक्या में लोग मौजूद हुए जिसमें युवा और महिलाएं भी उपस्ति थी इस काईकरम में इसलाम के बारे में बताया गया यह काईकरम मौलाना एजाज असरफी के नेत्रितों में आयोजित किया गया इसके अलावा इसका इक्रम में अभिनेतरी, पुस्पा सुकला, अभिनेता चंद प्रकास्तिवारी भी सामिल रहे है। इसके अभिनेतरी, आप से सची घटना मैं बता रहा हूं मैं कि मैं हिंदू हूं, मगर यह मैंने देखा कि मेरी बीबी को कुछ तकलिफ हुआ था, जिसकी वज़े से मैं हर जगह हिंदू धरम के नजर हर जगह मैं गया, लेकिन मेरी बीबी को कोई आराम विकरत तकलिफ जो थ पास आने के बाद इन्हों ने इस तरह दूआ किया और इतना इलाज इस तरह कर दिया कि आज मेरी बीबी बहुत पर्फेक्ट और बहुत बढ़िया है, इसलिए प्यार मन उमरता है, मुझे जात रहन से कोई मतलब नहीं है, मेरी आने वाली फिल्म है, एक भोश्पुरी फि इसलाम दुनिया में सिर्फ अमन शांती के लिए आया, ना कि आतंगवाद के लिए, जो लोग आतंगवाद का नाम इसलाम से जोड़ते हैं, वो सर गलती पे हैं, इसलिए कि जो लोग सिर्फ इसलाम का नमकोटा पहन के और इसलाम की सूरत बना कर वो दुनिया में आतंगव तो पूरी दुनिया से लोग आये थे सिर्फ शान्ती के लिए इसलाम कभी नहीं चाहेता कि एक इनसां किसी इनसान का कतल करें इसलाम ने एक नाहक इनसान का कतल करने वाला पूरी इनसानियत का कातिल है इसलाम ने हमेशा अपने पड़ोसी का हक अदा करने के लिए कहा गया उसके अंदर यह कहीं नहीं कहा गया कि पड़ोसी मुसल्मान है तो उसका हक अदा करो पड़ोसी कोई भी हो उसका हक अदा करना है उससे वहवार उससे अच्छा रखना है उससे मुलाकात रखनी है उसके दुख दर्द में आपको शरीक होना है हमारे यहां जो भी आता है यह सूफियों की जमात है यहां जो आता है हर समान है एक समान है एक ही जहां बैठने का हुकम दिया गया है एक ही ठाली में खाने का हुकम दिया गया है एक इसाथ रहने का हुकम दिया गया है इस जमात को अमेंद अश्रफी साहमने यह परग्राम इसी मकसद को लेकर कीया है कि अपने अलाखे में जहां तक इनके असरों रसुख हैं और जहां तक हमारी बात पहुंच सकती के साथ रहना चाहिए आपस में मेल मिलाब कीसा रहना चाहिए और अमन की का पैगाम देना चाहिए ना की लड़ाई जगड़े का पैगाम देना चाहिए तिलाक जो की जायज है लेकिन इसलाम में सबसे बुरा कहा गया इसलाम ने कहा कि ये जायज होते हुए भी अल्ला की रसुल ने फर्माया कि जायज होने के बावजूद जब इंतहा हो जाए और अवरत से ना बन सके तो उसका एक तरीका है तिलाक देने का कानून वो सही अपनी जगापे है लेकिन हम उसका इस्तमाल खलत कर रहा है हमको तो बहुत खुश ही आज मारा प्रोग्राम बहुत सक्सेस हुआ अल्ला करम से और काफी लोग आए इस चीज़ को पसंद के मख़ूद में पाक करम है उनके दौा है कि आज इतनी काम्याबी मिली और अल्ला हमें हमें हमिश्रे सा काम्याब फर्माया है हासमी साहब का आज जो भी प्रवचन मैंने सुना मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मुझे वाकई में लगा कि आज की चौचा की मिट्टी की मेहक आज हमारे यहां जो गोरे गाउं में यह प्रोग्राम बाबा करा रहे हैं घजास बाबा वहां पर हमें यह फिल हुआ हारा अदमी अपने धर्म हिसाब से कराता है कोई जो हरामायन कराता है तो एंड़ सराम में इसको प्रवचन कहते हैं यह यह सटे हम दीउन्साली मनाते वह पर ढई अच्छा स्वास TV मैं तो कहते हूं कि इंसानिये से बड़ी दुनिया में कोई चीज नहीं है जो कि सारे प्रवचन में हासमी सहाब ने अपने सब यही का और एक सच्चा मुसल्मान का मतलब यह कि सच्चाई से होता है मैंने पूरी कुरान तो नहीं पढ़ी लेकिन बहुत लोगों से मेरा वास् जी है बहुत सारी चीज़े मैं इंसे सीखते रहती पूस्ते करते हैं हासमी सहाब का जो मैंने आज यहां पर प्रवचन सुना उससे पता चला है कि मुझे कोई भी धर्म गलत चीज़ें नहीं सिखाता है मेरी अभी अपकमिंग मुवी है साउद की मुवी है मारी अपन की जैड़ी है गोल्ड मेडल और एक मेरी हिंदी मुवी है मीना कुमारी की और कई सारे सीरियल हैं जिसका की नाम अभी मैं जाहिर नहीं करूँगी कि कि अभी मैं उसमें काम नहीं कर रही हूं सब डन हो गया है तो बहुत ही जल्दी मीडिया के सामने बिल्कुल बता दूंगी मैं